नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं द News, आपके साथ मैं सृष्टि मिश्रा। arvind kejriwal को लेकर एक बहुत बड़ा खुलासा हुआ है और ये खुद खुलासा इंडिया टीवी ने किया है। देखिए, कहा जा रहा है कि सीएम कॉम्प्लेक्स बनाना चाहते थे arvind kejriwal, तो क्या ऐसा माना जाए कि सपनों पर पानी फिर गया? जनता के सामने सच्चाई आ गई, जनता जान गई है अब कि क्या कर रहे हैं यहाँ आम आदमी के वेश में ये। और देखिए, यहाँ पर कहा जा रहा है कि आठ फ्लैट और दो बंगले मिलाने का इनका प्लान था। सीएम हाउस जो इन्होंने रेनोवेट कराया है उसके आसपास आठ फ्लैट और दो बंगले को मिलाकर सीएम हाउस को सीएम कॉम्प्लेक्स बनाना चाहते थे दिल्ली के मुख्यमंत्री, आम आदमी बताने वाले arvind kejriwal. इस वक्त की बड़ी खबर आप देख रहे हैं। और देखिए, कहा जा रहा है कि बेपर्दा हो रहे हैं arvind kejriwal, इनके प्लान की धज्जियां उड़ गई जनता के सामने। अब क्या दलील देंगे, क्या पेश करेंगे? सबसे बड़ी बात आपको बता दें, सीएम हाउस के आसपास जितने भी ऑफिसर्स रहते थे, जिनका भी मकान था, जितने भी सरकारी कर्मचारियों के मकान थे, बतौर 2021 में सीएम arvind kejriwal द्वारा उन्हें नोटिस दे दिया जाता है ताकि वो अपने बंगले को, अपने फ्लैट्स को जल्द खाली कर सके और उसके बाद arvind kejriwal इसको चमचमाता सीएम कॉम्प्लेक्स बना सके। और ये बेपर्दा हो चुके हैं अब arvind kejriwal. और कहा जा रहा है कि सपना इनका बड़ा था, देखिए, लेकिन धज्जियां उड़ गई पहले ही। अब BJP मांग कर रही है इस्तीफे की। आप क्या बोलकर राजनीति के रंग बदलने आए थे? आपने कहा था राजनीति का रंग बदल देंगे, राजनीति का ढंग बदल देंगे। यही है इनकी राजनीति और यही ये बदल रहे हैं। अब देखिए, जिस तरीके से कहा जा रहा है कि arvind kejriwal कॉम्प्लेक्स बनाने के पीछे एक बहुत बड़ा मेगा प्लान था और 2021 में इसको लेकर बैठक भी हो चुकी है। अब मैं आपको पूरे विस्तार से बताऊंगी आखिर कौन-कौन से वो सरकारी अफसर हैं जिनको नोटिस जारी किया गया है, जिनमें से आधे से अधिक सरकारी कर्मचारियों ने अपने अपने फ्लैट्स को, अपने अपने बंगले को खाली कर दिया ताकि सीएम कॉम्प्लेक्स बनाया जा सके। आपको बता दें कि जितने भी बंगले हैं वो दिल्ली के फ्लैग स्टाफ रोड पर स्थित हैं और इनमें से आधे से ज्यादा कर्मचारियों ने अपने फ्लैट को, अपने बंगले को खाली कर दिया है। इसको लेकर 28 जुलाई 2021 में कैबिनेट की बैठक हुई थी और कैबिनेट में इसको लेकर दिल्ली के कैबिनेट में फैसला आ गया था। और आपको बता दें कि नोटिस दे दिया गया है जहां पर आठ फ्लैट को मिलाकर सीएम कॉम्प्लेक्स बहुत बड़ा arvind kejriwal के बनाने का प्लान था। और इसको बता दें कि इसमें कॉम्प्लेक्स को मिलाने का भी प्लान तेज था, मिलाने की प्लानिंग चल रही थी और इसी प्लानिंग पर अब धराशायी हो चुके हैं arvind kejriwal, जिसको आपको बता दें कि किस तरीके से कौन-कौन से वो नोटिस जारी किए गए थे आसपास जितने सरकारी कर्मचारी रहते थे। अब देखिए, कहा जा रहा है कि पहला फ्लैट जो खाली कराने का ऑर्डर जारी हुआ है वो राजपुर रोड में स्थित है, एड्रेस है पैंतालीस एक राजपुर रोड। ये फ्लैट नोटिस के वक्त खाली किया गया था।
दूसरा फ्लैट जो खाली कराने का ऑर्डर जारी हुआ है वो भी राजपुर रोड में स्थित है। एड्रेस है पैंतालीस दो राजपुर रोड। ये फ्लैट के एस शेहरावत को अलॉटेड था और इसको दिल्ली के arvind kejriwal ने कहा कि इसको खाली कर दो, मुझे सीएम हाउस बनाना है। देखिए, के एस शेहरावत को सीडब्ल्यूजी गेम्स विलेज में शिफ्ट करने का ऑर्डर जारी किया गया था। तीसरा फ्लैट मैं आपको विस्तार इसलिए दे रही हूं क्योंकि आप समझिए कि आखिर क्या प्लानिंग arvind kejriwal की कैसी प्लानिंग और क्या प्लान था, किस तरीके से arvind kejriwal ने ये मनगढ़ंत अपने बेबुनियादी ढांचे को संजोया है। बेबुनियादी ढांचा मैं इसलिए कह रही हूं क्योंकि अपने आप को आम आदमी बताकर इन्होंने जनता का भरोसा जीता है, जनता की आंखों में धूल झोंका है। जनता आज कह रही है हम त्रस्त हैं, हमें पता नहीं था इतने बड़े घोटालेबाज होंगे arvind kejriwal और इतना बड़ा धोखा ये दिल्ली की आम जनता के साथ करेंगे। भ्रष्टाचार सभी नेता करते हैं, भ्रष्टाचारी की पोल भी खोलती रहती है, सीबीआई हो गई, ईडी हो गई, सरकारी एजेंसियां हो गई, लेकिन जिस तरीके से एक मुख्यमंत्री बतौर सत्ता में आए, अन्ना हजारे आंदोलन का फायदा लेकर दिल्ली की जनता की आंखों में धूल झोंका है, अब कहा जा रहा है उल्टी गिनती शुरू। आगे आपको बता दें, चौथा फ्लैट जो खाली कराने का ऑर्डर हुआ था वो है पैंतालीस चार राजपुर रोड, ये गुरदीप सिंह को अलॉटेड था और अब उन्हें सत्रह छह राजपुर रोड में शिफ्ट होना है। पांचवा फ्लैट इन्होंने खाली कराया था जो घर चारू अग्रवाल को अलॉट था और उन्हें भी राजपुर रोड में शिफ्ट होने का फरमान जारी कर दिया गया था। फरमान जारी कर रहे हैं। आगे सुनिए, छठा फ्लैट जो खाली कराने का ऑर्डर जारी हुआ विनोद कुमार को अलॉटेड था, जिन्हें सीडब्ल्यू गेम्स विलेज में शिफ्ट होने को कहा गया। सातवां फ्लैट जो खाली कराने का ऑर्डर हुआ उसका एड्रेस है पैंतालीस सात राजपुर रोड, ये रमेश कुमार को अलॉटेड था, उनको भी सीडब्ल्यू गेम्स विलेज में शिफ्ट होने को कह दिया गया। अब आप देखिए यहां पर ट्विस्ट है, ये ट्विस्ट है arvind kejriwal के कट्टर ईमानदार नेता राज्यसभा सांसद sanjay singh ने किस तरीके से अपने Twitter पर बड़ा प्रचार प्रसार किया है चौथी पास राजा का। समझ रहे होंगे संदेश किसको जा रहा है। देखिए, जनता के टैक्स के पैसे से ऐश करता चौथी पास राजा, ये Twitter पर आप जाके देखिए sanjay singh ने कहा है। sanjay singh से जनता ये जवाब मांग रही है, चौथी पास राजा की कहानी तो बहुत अच्छी बनाई आपके मुख्यमंत्री ने, लेकिन ये बताइए मुख्यमंत्री के सत्ता में आने के बाद किस तरीके से ऐतिहासिक इमारतों को तोड़कर उपाध्यक्ष को, अधिकारियों को दे दिया जाता है, शीश महल जैसा बनाया जाता है और चमकाया जाता है सरकारी बंगला, नोटिस जारी किया जाता है, कॉम्प्लेक्स बनाने का मेगा प्लान। तो चौथी पास राजा की पहले बाद में बात करिए, पहले खुद अपने जो सच है उससे पर्दा जो हटा है उसको ढकने का प्रयास कीजिए, प्रयत्न कीजिए, उसके बाद उसके बाद चौथी पास राजा की कहानी सुनाइए। देखिए, बतौर प्रधानमंत्री को लेकर उन्होंने एक पोस्टर जारी किया है sanjay singh ने। मैं चाहूंगी कि आप कमेंट करिए क्या लगता है आपको। लिख रहे हैं नया महल तेरह सौ करोड़, नया जहाज चौरासी सौ करोड़, विदेशी दौरे पंद्रह सौ करोड़। देखिए यहां पर विदेशी दौरे को भी ये काउंट कर रहे हैं, नया जहाज इनके काउंट कर रहे हैं। काम वाम।
तो अब दिल्ली की जनता इनसे पूछ रही है कि आपने क्या काम किया। प्रधानमंत्री के कामों को तो हम देख रहे हैं, आपके कामों को भी देख रहे थे और यही वजह है कि आपको सत्ता तक हमने पहुंचाया है। अब ये बताइए कि जिस तरीके से आप जहाज, पंखे, कूलर, पेन, प्रधानमंत्री का कोर्ट, सबका जवाब मांग रहे हैं, तो आखिर पहले अपनी जवाबदेही तय कीजिए। इसके साथ आपको बता दें, कहा जा रहा है निवास का सौंदर्यकरण 90 करोड़ में प्रधानमंत्री ने कराया, बेबुनियादी इनको कहा जा रहा है। आरटीआई ने भी खुलासा कर दिया प्रधानमंत्री की जायदाद का, किस तरीके से वो काम करते हैं। और देखिए यहां पर कहा जा रहा है आरटीआई के द्वारा प्रधानमंत्री Modi की प्रॉपर्टीज का, लिबास का की चर्चा हो गई है। लेकिन अब sanjay singh और तमाम aam aadmi party के नेताओं को इसलिए दर्द हो रहा है क्योंकि कहीं ना कहीं इनकी एक एक पोल पट्टी खुलती जा रही है। आगे सुनिए, योग इवेंट की सजावट छप्पन करोड़, प्रधानमंत्री के लिए तंज कस रहे हैं। कर्नाटक में एक घंटे का उद्घाटन दस करोड़। चौथी पास राजा की मौज मस्ती और ऐश के खिलाफ प्रचंड प्रदर्शन करेगी आप। अब इसमें जवाबदेही तय की जा रही है। कलमाड़ी का घोटाला कहां है, kejriwal का बंगला घोटाला? अब लोग सवाल पूछ रहे हैं और यहां कहा जा रहा है आखिर किस कारण से प्रधानमंत्री के खिलाफ आपने जो टिप्पणी की है उसके पहले आपकी जो करतूत है दिल्ली के अंदर उस पर जवाबदेही क्यों तय करेंगे और क्यों नहीं तय कर रहे हैं, जनता ये सवाल पूछ रही है। दर्शकों आपको बता दें, बड़ी खबर सामने आई, दो बंगले भी सीएम हाउस में मिलाने का इनकी प्लानिंग थी और ये सरकारी सूत्रों के मुताबिक बड़ी खबर सामने आई। मेगा कॉम्प्लेक्स, मुख्यमंत्री मेगा कॉम्प्लेक्स ये बनाना चाहते थे, मुख्यमंत्री कॉम्प्लेक्स बनाना चाहते थे, सीएम हाउस बनाना चाहते थे और उसी से बेपर्दा हो गए हैं arvind kejriwal. पीएम हाउस जैसा कहीं ना कहीं arvind kejriwal अपने घर को बनाना चाह रहे थे, सीएम कॉम्प्लेक्स को सजाना चाह रहे थे। सीएम कॉम्प्लेक्स में ढेरों आंकड़े इन्होंने पैसों के लगाए और कहा जा रहा है जिन्होंने सरकारी ऑफिसर्स को इन्होंने खाली कराने का नोटिस दिया उनमें से आधे से अधिक अफसरों ने खाली कर दिया kejriwal के नोटिस के बाद। कैबिनेट 2021 में इसका फैसला आया था। अब ये देखिए अभी खुलासे हो रहे हैं, कांड और कितना पुराना होगा। sanjay singh बेनकाब हो रहे हैं लगातार। sanjay singh के लिए कहा जा रहा है कि पहले अपने राजा की बात कर लेते तो बेहतर होता। प्रधानमंत्री की बात और प्रधानमंत्री के बारे में कहीं ना कहीं लोग जानते हैं और लोग ये भी समझ रहे हैं कि कहीं ना कहीं इतना भ्रष्टाचारी नेता हिंदुस्तान ने नहीं देखा जो ये कहकर राजनीति में आया था कि हम तो भैया वीआईपी कल्चर खत्म कर देंगे और हम राजनीति का रंग बदल देंगे, राजनीति का ढंग बदल देंगे। ये है इनकी राजनीति और यही ये रंग बदल रहे हैं। बेपर्दा हो चुकी है aam aadmi party. और देखिए यहां पर लगातार sanjay singh प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, कभी पत्रकारों को धक्का दिलवाते हैं, कभी ये कहते हैं कि चौथी पास राजा के पास ऐशो आराम के पूरे फायदे ये लेते हैं। चौथी पास राजा इतने करोड़ अपने विदेशी दौरे में इतने करोड़ के जहाज पे घूमते हैं। ये है aam aadmi party की सच्चाई। और देखिए आपको मैंने पूरे विस्तार से बताया किस तरीके से शीश महल के बाद एक बड़ा खुलासा Arvind Kejriwal सीएम कॉम्प्लेक्स पीएम हाउस की तरह बनाना चाहते थे। सपनों पर पानी फिरा है, आम जनता जाग गई है। देखने वाली बात होगी आगे और कितने खुलासे भ्रष्टाचारी के arvind kejriwal के खिलाफ होता है। फिलहाल आपको बहुत शुक्रिया, जो भी आपकी राय आपको कमेंट में बताइए।